नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट, लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
पर हमलों में अफगान सरजमीन इस्तेमाल नहीं हो रही, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मसला है और इससे पाकिस्तान को खुद निमटना होगा। अफगान हुकूमत की तरफ से ये बयान आया है।
और चीज़ जो बड़ी ख़तरनाक हमें नज़र आ रही है कि हाफिज़ गुल बहादुर जो फैक्शन है नॉर्थ वज़ीरिस्तान में, तो ग्राउंड पे कुछ इस तरह की चीज़ें हमें सामने नज़र आ रही है कि इन दोनों के बीच में कोई ताउन है।
ये क्योंकि हमारे मुल्क में रवाज नहीं है ना रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करके।
नहीं, वैसे ऑफ द रिकॉर्ड और बिहाइंड द सीन तो वो मानते हैं कि जी ये पब्लिकली कोई आके नहीं कह रहा, लेकिन वो
वो तो उन्होंने अगर आपसे कुछ इन्फॉर्म
इन चीजों ने जब से अफगान तालिबान ने क्या कहते थे गुलामी की जंजीरें तोड़ी हैं, तो अब गुलामी की जंजीरें तो उन्होंने तोड़ दी और TTP हमारे सर तोड़ने के चक्करों में है।
जब से अफगान तालिबान इख्तदार में आए हैं तो अब तक बेशतर जो अटैक है वो TTP ने किए, 420 हमले हो चुके हैं और जो कैजुअलिटीज़ हैं, बहुत जो इंजरीज हैं या डेथ्स हैं सिविलियंस की, उसमें कोई 170 फीसद इजाफा हुआ है, जबकि पुलिस की जो कैजुअलिटीज़ हैं उसमें कोई 44% इंक्रीज हुआ है। और अगर लास्ट थ्री मंथ्स में देखें तो TTP ने कोई 141 हमलों की जिम्मेदारी कबूल की है। सितंबर में 39 हमले हुए हैं, अक्टूबर में 43 और नवंबर में 59, और दिसंबर में भी आपको पता है कि यह सिलसिला जारी है। तो आ, मेरे ख्याल में ये चीज़ अब हमें मान लेनी चाहिए कि जो लोग ये सेलिब्रेट कर रहे थे अफगान तालिबान की विक्ट्री और जो TTP के साथ मुज़ाकरात करने की जो पॉलिसी थी वो बैकफायर कर गई है और बुरी तरह नाकाम हुई है। ये मानते हैं कि ये
देखिए, इसमें एक चीज़ बड़ी क्लियर हो गई है कि हर गुजरते महीने के साथ जो नंबर ऑफ अटैक्स हैं वो बढ़ रहे हैं। जहाँ पे अमेरिका को सबसे बड़ी शिकस्त हुई ना अपनी रिसेंट टाइम्स की, जब अफगानिस्तान से वो निकले, तो पाकिस्तान को जो सबसे बड़ा नुकसान उस वक्त ये हुआ कि हम जो अपनी गलतियों की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी हम दूसरों पे डाल देते थे। तो पहले हमारे पास होता था जी अफगानिस्तान में अमेरिका वहाँ पे है और अमेरिकन बैक हुकूमत है, वहाँ पे इंडिया भी वहाँ पे अपने टेररिस्ट बेस इस्तेमाल करके पाकिस्तान के ऊपर हमले करवा रहा है। तो अब तो वहाँ पे हमारी सो कॉल्ड फ्रेंडली गवर्नमेंट है, अब हम किसकी किसके ऊपर जिम्मेदारी डाल रहे हैं?
आपने फ्रेंडली गवर्नमेंट की बात की है। आज ही डॉन में इस्माइल खान साहब बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, अफगान अमूर को बड़ा अच्छी तरह से देखते हैं, उनका एक आर्टिकल भी छपा है। तो उन्होंने जो अफगान हुकूमत के तर्जुमान हैं उनसे जो बात की है और उसमें जब उनसे ये पूछा गया कि जी पाकिस्तान तो कहता है कि आपकी तरफ से लोग आ रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी कि हमारे मुल्क में कोई इस तरह की सेंचुरीज नहीं है, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, ये पाकिस्तान के अंदर से हमले हो रहे हैं। कुछ लोग जो TTP की क़यादत थी वो ज़रूर पाकिस्तान अफगानिस्तान में थी, लेकिन वो सिर्फ मुज़ाकरात की हद तक थी बात करने के लिए। तो ये एग्जैक्टली वही नुक्ता नज़र है जब पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका दबाव डालता था कि आप अफगान तालिबान को रोकें, इधर से वो हमले करें, हम कहते थे नहीं जी अफगान तालिबान तो यहाँ पर नहीं है,
चले हम किसी को ब्लेम कर सकते थे, कोई सामने कोई एक आपका टारगेट होता है कि ये जो बलूचिस्तान में जो हो रहा है, केपी में जो हो रहा है, ये अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, अब किसकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है? ये ये चीज़ें मेरे लिए जो फियर फैक्ट्रीज के अंदर ये है ना, हमने सबक नहीं सीखा और ना हम सबक सीखेंगे।
नहीं सीखा सबक।
मेरा ख्याल कि पाँच छः माह पहले हमने एक प्रोग्राम किया था इस इशू के ऊपर, और उसमें ये बात जब तालिबान को उस तरीके से राइज नहीं हुआ था तहरीक तालिबान का पाकिस्तान में, वहां पर ये बात हुई थी कि वो जो रीसेटलमेंट हो रही है इसकी कुछ इम्प्लीकेशंस हैं, तो उस चीज़ को दबाया गया था। अब अब क्या सूरत हाल है कि अभी कोई हम इंटरनल रिव्यू की तरफ जा रहे हैं, इसके हवाले से आपके पास कोई खबर भी है कि कोई अभी शायद शायद कोई सबक सीख रहे हैं हम?
आ, मेरे ख्याल में सबक तो जो सीखने की बात है वो तो अब पता चलेगा कि एक तो चीज़ है कि एटलीस्ट पब्लिकली किसी में हिम्मत नहीं आके कहने की, लेकिन बैकग्राउंड जो डिस्कशन जो भी मुतलका हुकाम है जो मेरी उनसे हुई है वो तो ये कहते हैं कि जी जो हमारी पॉलिसी थी TTP के हवाले से वो नाकाम हुई है, उनके साथ मुज़ाकरात नहीं करने चाहिए थे, और अगर मुज़ाकरात किए भी थे तो जो हमने आने दिया TTP के जो दहशतगर्द थे सिर्फ इस वजह से कि जो अपनी फैमिली के साथ मिलने आ रहे हैं, वो पॉलिसी भी वो गलत थी। अब जाहिर है
बात करेंगे, गवर्नेंस पे भी वो क्रिटिसाइज़ करेंगे, तो वो अपने लिए यानी मल्टीपल डायमेंशन से वो ख़ुद को कोशिश उनकी है कि हम एडजस्ट करें ख़ुद को और नए रिक्रूटमेंट लेके आएँ। बल्कि नेशनलिज्म पे भी, यानी जिहादी और नेशनलिज्म ये दो अलग चीज़ें हैं, लेकिन मुफ्ती नूर अली महसूद ने उसको भी आपस में मर्ज किया हुआ है कि पश्तून नेशनलिज्म पे भी वो बात करते हैं, बलोच नेशनलिज्म पे भी बात करते हैं।
आपके पास क्या इतला है कि सुइसाइडर की कैपेसिटी उनकी कितनी है और ये अब खुदकुश हमलों का सिलसिला कैसे शुरू हो गया?
हाँ, खुदकुश का ये कि TTP ने यानी पहले सीज़ फायर की इन्होंने वो की थी कि हम दिफाई हमले करेंगे, इंतकामी हमले करेंगे, क्योंकि हमारे ख़िलाफ़ सिक्योरिटी फोर्सेस एक्शन ले रही है तो उसके जवाब में अब हम भी हमला करेंगे। तो ये तो ये पहला स्टेप था सीज़ फायर ख़त्म करने का। फिर उन्होंने पिछले महीने एक बाकायदा उन्होंने एक और इलामिया इशू किया जिसमें उन्होंने कहा कि हम हम एक्सपेंड करेंगे अपने ऑपरेशंस को। तो ये जो एक्सपेंशन हुई है इसमें इन्होंने इस दफ़ा सुसाइड जो अटैक्स है उसको भी उन्होंने ऐड किया है, और वो हमने अब रिसेंटली देखे हैं कि क्वेटा में भी और फिर इस्लामाबाद में। और ये मेरे ख्याल में जो हमारी इंफॉर्मेशन है या जब उनसे बात होती है तो ये चीज़ें यानी अब पेशावर या खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद नहीं रहेंगी, बल्कि बाकी जो पाकिस्तानी कराची, पंजाब और बलूचिस्तान में तो उनके सुसाइड अटैक्स ज़्यादातर यहाँ पे होंगे। हाँ, खैबर पख्तूनख्वा में उनकी कोशिश होती है कि टारगेटेड किलिंग हो सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ और ख़ासकर जो पुलिस है कि उनको निशाना बनाया जाए। और इसमें जो ओवरऑल हम इसमें एक और हाफिज़ गुल बहादुर ने पिछले महीने एक वीडियो रिलीज़ की थी जिसमें उन्होंने एक दर्जन के करीब अपने जो फ़िदाइन जो हैं उनकी ट्रेनिंग हो रही है और उनको दिखाया गया है और उसमें तकरीबन तीन हमले ऑलरेडी कर चुका है नॉर्थ वज़ीरिस्तान में। और तो ये जो आपस में मुख्तलिफ जो ग्रुप्स हैं इसमें आप यानी हम बलूचिस्तान में भी ये चीज़ देख रहे हैं कि बलोच जो मिलिटेंट्स हैं जो कि सेपरेटिस्ट हैं और TTP वो भी एक दूसरे को स्पेस दे रहे हैं वहाँ पे और बलोच जो फैक्शंस हैं वो भी TTP में शामिल हो रहे हैं। तो ये जो मुख्तलिफ ग्रुप्स का आपस में मिलाप है तो ये
हाँ, कल उन्होंने जो दावा किया था कि मकरान से ताल्लुक़ रखने वाला एक ग्रुप भी उनके साथ बैत कर हाँ।
वो शामिल हो गया है। इससे पहले भी एक हक्कानी नेटवर्क के साथ मुंसलिक बलोच गिरोह था तो वो भी TTP में शामिल हो गया है। तो ये जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं कि इसमें अब नेशनलिस्ट ग्रुप्स भी हैं, इसमें जिहादी भी हैं, ये आपस में मिल रहे हैं और टारगेट एक ही है कि पाकिस्तानी रियासत को जिस तरीके से भी वो कमज़ोर किया।
अच्छा, जब भी ऐसा कोई हमला होता है जैसे कि बन्नू में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट में जो हुआ, तो आप देखते हैं कि एक सेकंड नहीं लगता और सियासी इल्जाम तराशी शुरू हो जाती है। खान साहब कहते हैं कि जी ये तो बिल्कुल आपकी वजह से है, वो भी भूल जाते हैं, अपना रिकॉर्ड भी भूल जाते हैं। हुकूमत कहती है कि जी नहीं ये आपकी करप्शन की वजह से। अच्छा यार कोई मुझे बता दे कैसे? हाँ, तो पॉइंट इज कि यहाँ पर आप पचास बंदे, मैं माजरत के साथ ही बात कहूंगा कि पचास बंदे अगर आज खुदा ना खास्ता मर भी जाए ना, पांच सेकंड के अंदर वो लाशें नहीं होंगी, वो शहीद नहीं होंगे, वो पॉलिटिकल फुटबॉल होंगे। आम कोई सोल्यूशन नहीं मुझे नजर आती, जीरो, अनलेस के कोई अलादीन का चिराग है किसी के पास, उससे से जिन निकले और कहे क्या हुक्म मेरे आका। इसके अलावा सर ऑन द ग्राउंड आप नंबर्स को देखें, आप सिचुएशन, पॉलिटिकल सिचुएशन को देखें, कोई शॉर्ट टर्म या मीडियम टर्म में एक सोल्यूशन आपके सामने नहीं है और ना ही आएगी, ना ही आएगी जब जब तक ये सूरत हाल चलती रहे।
ठीक ठीक बात, ठीक।
जो हमने आपके साथ किया था। और उसके बाद से आपने देखा कि जो वाक़यात हैं, चाहे वो baloochistan में है, चाहे वो के पी के में है, उनमें बेपनाह इजाफा हुआ है, तसलसल नहीं इजाफा हुआ है, और एक अंदाजे के मुताबिक सौ गुना इजाफा हुआ है।
हम्म। तसलसल है उनका एक। हम्म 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 हम्म
एक अंग्रेज़ी अखबार ने बड़ी तफसील के साथ ये खबर शाया की है। ऑपरेट ही नहीं कर रहे हम तो जी pakistan के अंदर ही हैं, जो कुछ हम कर रहे हैं वो pakistan के अंदर से कर रहे हैं।
हम्म देख लें अब ये। हम्म
अगर उनकी ये बात जो है वो मान ली जाए तो वो ये कहते हैं कि चूंकि हम pakistan के अंदर से ऑपरेट कर रहे हैं इसलिए ये pakistan का अंदरूनी मामला है, इसमें अफगानिस्तान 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 को डालने की को डालने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म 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 सही।
मैं ये समझता हूँ कि अगर उनके दावे को बीस फीसद भी सही मान लिया जाए तो हमारी अस्करी क़यादत, हमारे लॉ एनफोर्सर और हमारी जो हुकूमत है उसका ये दावा कि हमने दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ के फेंक दिया है और यहाँ पर उनके स्लीपर सेल्स ख़त्म कर दिए गए हैं, उसकी क्या अहमियत रह जाती है बाकी।
हम्म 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 हम्म
और जिस तरह के इस वक्त इंफॉर्मेशन बेस्ड और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा रहे हैं, लोग पकड़े जा रहे हैं, असला बरामद हो रहा है, तो उससे भी लग रहा है ये कि नहीं, वो लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उनके स्लीपर सेल्स यहाँ पर मौजूद हैं।
हम्म मौजूद तो हैं। हम्म
अब उनकी मौजूदगी जो है उसके लिए मुझे कल खुशी हुई जब मैंने ये बयान पढ़ा और हमने अपने प्रोग्राम में इसका तज़किरा भी किया था कि जनरल आसिम मुनीर कहते हैं कि हमारा फोकस जो है वो पाकिस्तान को दहशत गर्दी से पार पाक है कि बजाय इसके कि TTP से बातचीत की जाए, ये बेहतर है कि अफ़गान हुकूमत के साथ डायलॉग किया जाए और उन्हें इस बात पर कायल और मायल किया जाए कि आप अपने इलाके से इन लोगों को निकाल बाहर करें और जो वहाँ लोग आपके इल्म में आए कि वो TTP से ताल्लुक़ रखते हैं उनको आप हमारे सुपुर्द करें।
हम्म हाँ। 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 हम्म। सही।
आपको याद होगा पाकिस्तान ने ये ऑफ़र किया था कि अगर ये लोग पाकिस्तान के आइन को माने, गैर मुसल्लह होकर आना चाहें तो।
हम्म हम्म बिल्कुल किया था। हम्म हम्म।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और TTP एक साथ आ चुके हैं। अब पाकिस्तान की खैर नहीं। TTP और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी पाकिस्तान पर अब मिलकर के हमला करेंगे। pakistani media का कहना है कि अब पाकिस्तान में सुसाइड अटैक और ज़्यादा बढ़ेंगे, क्योंकि BLA के लोग बहुत दिनों से पाकिस्तान से आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिल पा रही थी। लेकिन अब वो TTP के साथ आ चुके हैं, जिससे पाकिस्तान में हड़कंप मच चुका है और पाकिस्तानी काफ़ी ज़्यादा घबराए हुए हैं। दूसरी तरफ तालिबान ने भी पाकिस्तान को साफ साफ हिदायत दे दिया कि TTP का हमला हमारा मामला नहीं है, ये आपका अंदरूनी मामला है, अपना मुल्क खुद संभालो। अब पाकिस्तान बुरी तरीक़ा से फंस चुका है, क्योंकि TTP और BLA पाकिस्तान को अब जम करके ठोकेंगे। जिस तरह से तालिबान की हुकूमत अफगानिस्तान में आई थी, उस वक्त पाकिस्तान काफ़ी ज़्यादा खुश था, क्योंकि उसे लगता था कि अब तालिब अफगानिस्तान में उसका कब्जा हो गया है, अमेरिका और भारत यहाँ से भाग चुके हैं। लेकिन अब खून के आंसू रो रहा है। अब दो आतंकी देशों की लड़ाई होने वाली है और ये लड़ाई किसी न किसी अंजाम तक ही पहुंचेगी। आपकी क्या राय है, कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।